Fraction submerged कि कोई भी सॉलिड अगर लिक्विड में सबमर्ज होता है कि ये कोई सॉलिड है और उसको हमने लिक्विड में प्लेस किया, इसकी डेंसिटी सिग्मा है और इसकी जो डेंसिटी है लिक्विड की डेंसिटी रो है, इतना पोर्शन जो है वो लिक्विड के इनसाइड है। तो what is the fraction submerged, कितना फ्रैक्शन SUBMERGED है? फ्रैक्शन SUBMERGED क्या होगा? टोटल SUBMERGED वॉल्यूम, ये हो जाएगा SUBMERGED वॉल्यूम, जितना वॉल्यूम लिक्विड के इनसाइड है that is SUBMERGED volume divided by total volume, तो ये हो जाएगा SUBMERGED volume divided by total volume. ये हमें फाइंड करना है। <clears throat> तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे, ये हो जाएगा,
फॉर्मूला।
ये buoyant force, liquid force apply कर रहा होगा यहाँ से चारों तरफ से, और इधर से होगा इसका mg वेट, इक्विलिब्रियम में है ये सॉलिड, इक्विलिब्रियम में है मतलब B is equal to mg, B is equal to mg. What is buoyant force? Buoyant force is the volume SUBMERGED into rho liquid into G is equal to mass of the solid. Mass of the solid is total volume into sigma into G. ये G और G कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो VS है, VS by V is equal to sigma by rho. VS by V is what? SUBMERGED volume divided by total volume. तो उतना ही फ्रैक्शन या 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना परसेंटेज लिक्विड के अंदर SUBMERGED है। So VS by V into 100 कर देंगे तो यही तो हो जाएगा हमारा, ये हो गया fraction. Fraction SUBMERGED is equal to density of solid divided by density of liquid. अगर परसेंटेज हमें फाइंड करना है कि what is the percentage SUBMERGED, percentage of solid SUBMERGED, percentage of solid SUBMERGED is equal to sigma by rho into 100, sigma by rho into 100, समझे? तो यहाँ से हम एक कंडीशन डेराइव करते हैं कि तीन कंडीशन है और इनको बताओ इनके हिसाब से SUBMERGED के ऊपर क्या इफेक्ट होगा। सपोज हम ऐसा सॉलिड लेते हैं जिसकी डेंसिटी लिक्विड की डेंसिटी से ज्यादा है, लिक्विड की डेंसिटी के इक्वल है या लिक्विड की डेंसिटी से कम है।
तो फ्रैक्शन SUBMERGED के ऊपर क्या इफेक्ट होगा कि अगर सिग्मा की वैल्यू डेंसिटी से कम है तो ये फ्रैक्शन की वैल्यू क्या होगी, क्या लेस देन वन होगा? फ्रैक्शन की वैल्यू लेस देन वन होगा तो क्या होगा? Partially SUBMERGED, partially,
Yes sir.
Yes sir.
Partially SUBMERGED। और ऑब्जेक्ट क्या करता रहेगा, कुछ पार्ट उसका बाहर रहेगा, कुछ पार्ट लिक्विड के अंदर रहेगा और वो फ्लोट करता रहेगा। क्या करता रहेगा? वो फ्लोट करता रहेगा, फ्लोटिंग कंडीशन में रहेगा। तो object will float, object will float. अगर इक्वल है, density of solid and density of liquid are equal, तो फ्रैक्शन क्या होगा? Hundred percent. Fraction is equal to one, मतलब जस्ट वो कंप्लीटली SUBMERGED हो जाएगा, कंप्लीटली SUBMERGED हो जाएगा, तो उसको हम बोलेंगे fully SUBMERGED, fully SUBMERGED। Still क्या होगा भाई, बॉयंट फोर्स और एमजी के बराबर ही है वहाँ पे भी, तो वो क्या होगा, object will float, object will float, object जो है फ्लोट कर रहा होगा। बट अगर डेंसिटी इसकी ज्यादा है तो फ्रैक्शन SUBMERGED की वैल्यू ग्रेटर देन वन आ जाएगी। ग्रेटर देन वन का मतलब क्या है? ग्रेटर देन वन का मतलब वो भाई वो तो अपने वॉल्यूम के बराबर ही SUBMERGED हो सकता है एट मैक्सिमम, ज्यादा कैसे, हंड्रेड, टू हंड्रेड परसेंट कैसे SUBMERGED होगा? तो इसका मतलब है ऐसे केस में क्या है, ऐसे केस में बॉयंट फोर्स वीक हो गया, एमजी ज्यादा हो गया, सिग्मा की वैल्यू ज्यादा है, इसका मतलब क्या है, डेंसिटी ऑब्जेक्ट की बहुत ही ज्यादा है। तो अगर डेंस ऑब्जेक्ट होगा तो हम इसमें बोल सकते हैं क्या कि ऑब्जेक्ट जो है फुल्ली SUBMERGED होगा, फुल्ली SUBMERGED होगा, SUBMERGED, but it will sink, object will sink,
Sink.
Object will sink. कि हाई डेंसिटी का सब्सटेंस अगर प्लेस करेंगे लिक्विड में तो वो सिंक कर जाएगा, नीचे चला जाएगा, नीचे सेटल हो जाएगा। लो डेंसिटी का सब्सटेंस होगा, वुड होगा, कोई थर्माकोल पीस होगा, कुछ होगा लाइट डेंसिटी का, प्लास्टिक है कुछ, उसको हमने प्लेस किया तो वो क्या होगा, वो कुछ फ्रैक्शन SUBMERGED होगा और फ्लोटिंग कंडीशन में रहेगा। इक्वल टू वन होगा तो ठीक है, एग्जैक्टली हंड्रेड परसेंट SUBMERGED होगा, बट वो इस टाइप की सिचुएशन हो जाएगी कि डेंसिटी अगर सपोज करो कि ये ऐसा है तो हाई डेंसिटी का जो होगा वो कहाँ चला जाएगा, सिंक करके बॉटम में आ जाएगा भाई, सिंक करके यहाँ पे बॉटम में आ जाएगा, बॉटम में आ जाएगा, यहाँ पे sigma is more than rho. Hello,
Yes sir.
Yes sir सुनाई।
Yes sir.
Equal है, इक्वल है, sigma is equal to rho, तो ऐसे केस में क्या होगा? Hundred percent Submerged, hundred percent submerged, ऐसे होगा, हंड्रेड परसेंट सबमर्ज करके फ्लोट करता रहेगा।
हाँ sir.
और कम है तो कुछ पार्ट बाहर होगा, कुछ पार्ट अंदर होगा, इस टाइप से होगा, फ्लोट करता रहेगा। तो कोई अगर पूछता है कि what is condition for flotation, किसी भी ऑब्जेक्ट के फ्लोट करने की कंडीशन क्या है, तो हम क्या बताएँगे? Sigma should be less than और इक्वल टू रो, और density of solid should be less than और Equal to density of liquid.
Or equal to. Yes sir.
It is called condition for flotation. किसी भी ऑब्जेक्ट के फ्लोट करने की कंडीशन है। ठीक है, समझ गए?
Yes sir.
तो अब इसमें
सर यहाँ पे अगर वुड और वाटर का एग्जांपल लेते हैं तो वो किसमें आएगा?
सर एक बार ऊपर स्क्रॉल कीजिए ना।
तुम ही बताओ यार, वुड वाटर किसमें आएगा बताओ, किसमें आएगा भाई बताओ कोई। वुड एंड वाटर का एग्जांपल अगर लेते हैं,
सर वो थर्ड केस होगा।
हम्म।
वुड की डेंसिटी कम होगी, फ्लोट करता है वुड,
यस। हाँ।
ठीक है।
सर ये सेकंड केस कोई एक एग्जांपल दे सकते हैं?
कोई एक एग्जांपल,
जब
एग्जांपल ऐसा कहाँ है? ऐसा हो सकता है, मतलब ऐसा एग्जैक्टली, uh, कौन सा एग्जांपल यार, पता नहीं
हाँ, मतलब और वो वो थर्ड केस था।
है। फर्स्ट केस का एग्जांपल क्या है, कौन सा सेम डेंसिटी का तो ऐसे होता मिलता नहीं है, और अगर फ्रीज व्रीज करके भी बनाएँगे तो सॉलिड और लिक्विड स्टेट में डेंसिटी थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। ऐसे मान लो सेम लिक्विड है, सेम लिक्विड को फ्रीज कर दिया, उसका बना दिया, तो सॉलिड लिक्विड में थोड़ा सा डेंसिटी का डिफरेंस आ ही जाता है। तो एग्जैक्टली ऐसा एग्जिस्ट नहीं करता है, मतलब जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है ऐसा कुछ कि ये दोनों सेम सेम होने चाहिए। थर्ड का एग्जाम्पल कुछ, कुछ लिक्विड का पार्ट ही हो सकता है कि मान लो हमने वाटर है, वाटर का ही एक क्यूब ऐसे ले लिया, वाटर में ही एक पोर्शन ले लिया, ऐसे ले सकते। दोनों की डेंसिटी सेम है, मतलब ऑलमोस्ट ये तो डिफरेंशिएबल नहीं है, सेम ही है। तो कंटेनर में कुछ ऐसे ऐसे लिक्विड है तो यही ले लेते हैं, ये पार्ट फ्लोट कर रहा है, हंड्रेड परसेंट SUBMERGED है।
ठीक है, ऐसे ही सोच सकते हैं, ऐसा तो कुछ एग्जांपल नहीं है इसमें।
हाँ सर।
आइस क्यूब है, आइस क्यूब की जो एज है वो ए है, ए है और इसकी डेंसिटी है point nine, zero point nine gram per CC, zero point nine gram per CC. Find the percentage of volume submerged. Find percentage of volume submerged. और ये लिक्विड का लेवल, लिक्विड का लेवल कुछ है, एच है। देखो इसके बाद जितने भी क्वेश्चन पूछूँगा, दो तीन क्वेश्चन जो भी एक दो क्वेश्चन पूछूँगा, उसके आंसर तुम गलत ही दोगे, इसीलिए सोच के आंसर देना। Find percentage of volume submerged, find percentage of volume submerged, volume submerged का परसेंटेज बताओ। सेकंड है, what is effect on H, what is effect on H if ice completely melt, melt down? What is the effect on height of liquid level when ice completely melts? बताओ।
Sir percentage ninety percent.
Percentage 90%, बिल्कुल। ये सोच रहा है अरे गलत दूँगा। <laughs> तो percentage 90%, F is equal to sigma by rho, sigma is equal to 0.9। Water की डेंसिटी होती है कितनी? Rho is equal to 1 gram per CC,
One. One gram.
तो ये हो जाएगा 1। तो ये Fraction जो होगा वो 0.9, fraction 0.9, percentage submerged, percentage submerged is equal to 0.9 into 100, हो जाएगा 90%।
Yes.
What is the effect on H if ice completely melts down? Ice के कंप्लीटली मेल्ट होने के बाद लेवल will increase, decrease और रिमेन सेम।
Sir remain
Remain same.
Increase
Remain same.
क्यों? कैसे?
इंक्रीज sir ऐड करेगा।
remain same क्यों? इंक्रीज, एच इंक्रीज,
हम्म, यस सर।
कुछ बोल रहे हैं रिमेन सेम, रिमेन इंक्रीज क्यों होगा? मेल्ट करके वॉल्यूम ज्यादा बना देगा, ठीक है। रिमेन सेम क्यों है भाई?
हाँ सर।
रिमेन सेम का
आइस में स्पेस होता है ना।
तो सर आइस तो पहले ही ऑक्यूपाई कर चुका होगा वॉल्यूम, तो मेल्ट होने से वही सेम ही रहेगा।
ओह, आइस,
आइस में स्पेस होता है ना।
आइस में स्पेस होता है,
तो गेट लाइक स्ट्रक्चर।
आइस का वॉल्यूम ज्यादा होता है ना वाटर से।
वॉल्यूम ज्यादा होता है, तो वॉल्यूम से क्या मतलब है? ये तो सारा वॉल्यूम नहीं SUBMERGED है, तो लेवल फॉल कर जाएगा। ज्यादा वॉल्यूम होता है आइस में तो कम वॉल्यूम बनेगा तो लेवल फॉल नहीं होगा। और कोई सोच लो जल्दी। रिवर्स इंजीनियरिंग से आंसर नहीं देना है, रिवर्स इंजीनियरिंग से आंसर दे रहे हैं कुछ वैज्ञानिक बंधु कि अच्छा अच्छा ये बोल रहे हैं गलत ही आंसर दोगे तो मैं गलत ही दे देता हूँ तो सही हो जाएगा। जो आ रहा है आंसर वही दोगे। डिक्रीज के फेवर में कोई नहीं, decrease, level decrease.
No sir.
हम्म, अच्छा,
सर डिक्रीज कैसे हो जाएगा?
अरे कैसे, मैं तो वही पूछ रहा हूँ <laughs> कैसे हो जाएगा। एच तो आंसर जो है वो आंसर है level same, no change in the level of water if ice completely melts. अब वो कैसे हम कैलकुलेट करेंगे? कैलकुलेट ऐसे करेंगे कि <clears throat> सपोज
सर इसको ऊपर स्क्रॉल कीजिए ना।
क्या है ऊपर, सपोज कि यहाँ पे ये सीन, ये सिनेरियो कंसीडर करते हैं, कैसे हम कंपेयर करेंगे? कंपेयर करने के लिए आइस का 90% SUBMERGED है, आइस का ये 90% SUBMERGED है और, अ, ये है 90% SUBMERGED। इसके बाद क्या किया हमने, मान लो आइस क्यूब को निकाल दिया, आइस क्यूब को लिक्विड से निकाला, तो लिक्विड से निकालने पे इतना जो है वॉल्यूम, मानते हैं कि यहाँ पे एक कैविटी क्रिएट हो गई, ऐसी एक कैविटी क्रिएट हो गई। इस कैविटी का वॉल्यूम कितना होगा? इस कैविटी का वॉल्यूम वही होगा जो वॉल्यूम SUBMERGED होगा।
Volume submerged.
जितना जितना वॉल्यूम SUBMERGED है। अब आइस क्यूब को क्या किया हमने? मेल्ट कर दिया। आइस क्यूब को मेल्ट कर दिया और मेल्ट करके हमने वाटर बना दिया। कंप्लीटली मेल्ट करने पे ये कितना वाटर बन रहा है? यहाँ से कुछ वाटर बन फॉर्म हुआ। आफ्टर मेल्टिंग तो मेल्टिंग के बाद मान लिया कि कुछ फाइनल वॉल्यूम बन रहा है। फाइनल वॉल्यूम बन रहा है। और ये जो है इनिशियल वॉल्यूम मतलब SUBMERGED वॉल्यूम के बराबर है। तो अगर इस केस में बिफोर मेल्टिंग जो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा था और आफ्टर मेल्टिंग जितना वॉल्यूम फॉर्म हुआ है, अगर वो दोनों सेम है तो लेवल will remain same. ठीक है। अगर वॉल्यूम SUBMERGED, जो वॉल्यूम SUBMERGED,
सर हमें पता कैसे चलेगा कि V S is equal to V F?
अबे कैलकुलेट करेंगे ना, रुक तो जाओ, ये तो कंडीशन सिनेरियो लिख रहा हूँ, ये अजीब हाल है यार, पता कैसे चलेगा, वही तो पता करना है।
अच्छा ठीक है सर।
<laughs> वॉल्यूम SUBMERGED की वैल्यू अगर ग्रेटर है, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं कि वॉल्यूम SUBMERGED क्या, मेल्टिंग के बाद जो भी वॉल्यूम बन रहा होगा, अगर वो वॉल्यूम SUBMERGED से ज्यादा है तो एच इंक्रीज। अगर जो वॉल्यूम फाइनली बन रहा है वो SUBMERGED से कम है, मतलब SUBMERGED वॉल्यूम, ये वॉल्यूम ज्यादा है, तो लेवल क्या होगा, फॉल होगा। यही तीन सिनेरियो होंगे। यहाँ से जो वॉल्यूम फॉर्म हुआ है उस वॉल्यूम को अगर हम इसमें डालते हैं, भाई अगर सेम स्पेस ऑक्यूपाई कर लेता है तो लेवल में नो चेंज। ज्यादा वॉल्यूम फॉर्म हो रहा होगा तो कुछ ऊपर तक ओवरफ्लो करके आएगा तो लेवल इंक्रीज, ज्यादा वॉल्यूम फॉर्म हो रहा है। कम वॉल्यूम अगर फॉर्म हो रहा है तो लेवल विल डिक्रीज। ठीक है वैज्ञानिकों, ठीक। अब यही कर, यही, यही करना है इसमें।
Yes sir.
तो what is the SUBMERGED volume? तो SUBMERGED वॉल्यूम मैं मान लेता हूँ कितना सा, उसका क्यूब का जो डायमेंशन लिया था वो था ए, क्यूब का डायमेंशन है ए, क्यूब का डायमेंशन है ए, और जो SUBMERGED वॉल्यूम है मुझे फ्रैक्शन SUBMERGED पता है, V S divided by V is equal to sigma by rho, sigma is equal to 0.9, rho is equal to 1. What is volume SUBMERGED? 0.9 into V, और V is equal to what? V है ए क्यूब, तो ये 0.9 ए क्यूब का वॉल्यूम है स्पेस, जिसे बताया हमने 90% SUBMERGED है। आफ्टर मेल्टिंग, आफ्टर मेल्टिंग मान लो एम के जी आइस है तो वाटर तो एम के जी फॉर्म होगा, मास सेम होगा। तो मास अगर सेम होता है तो एम के जी आइस से एम के जी वाटर फॉर्म होगा, मतलब ऐसा मास ऑफ आइस मास ऑफ आइस, इसको लिख लेते हैं जो लोग नींद में हैं, बाद में कभी रिवाइज कर लिया अगर गलती से। मास ऑफ वाटर, तो दोनों का मास सेम है होगा, तो कितना मास आइस का है? आइस का जो मास है वो है total volume A cube into density, density 0.9। Mass of water कितना फॉर्म होगा? Mass of water, density of water 1, और ये फॉर्म हुआ फाइनल वॉल्यूम जो फॉर्म हुआ मेल्टिंग के बाद। What is V F? V F is also 0.9 A cube. तो मेल्टिंग के बाद जो वॉल्यूम फॉर्म हो रहा है, जो लोग तुक्के से आंसर दिए या सोच के आंसर दिए, उसका जो है हमें ऐसे समझना है। मेल्टिंग के बाद जो वॉल्यूम फॉर्म हो रहा है और मेल्टिंग से पहले जितना वॉल्यूम लिक्विड में था, अगर वो दोनों सेम होते हैं, मतलब आइस को कंप्लीटली मेल्ट करा के अगर उसमें डालेंगे तो वो एग्जैक्टली सेम स्पेस ऑक्यूपाई कर लेगा और लेवल में कोई भी चेंज नहीं होगा। समझे?
सर ये आपने वो जो वी एस बाई we जो लिखा है वो वाला एक बार बता दीजिएगा।
कौन सा?
जो सर आपने V S by V is equal to sigma by rho जो वाला इक्वेशन डाले हैं।
Fraction submerged, fraction submerged, Vs by V is the fraction submerged is equal to sigma by rho. वही तो है,
हाँ सर ठीक है। फिर सर आपने mass of ice is equal to mass of water जो किया।
क्योंकि जितना आज मुझे मेल्टिंग के बाद बनाना ना,
सर इक्वल था।
अरे यार जितना मास आइस होगा उतना ही तो मेल्ट होने के बाद वाटर बनेगा। 1 केजी आइस से 1
ये हाँ
यस।
केजी वाटर बनेगा।
यस यस
अबे यस सर यस सर मत करो
हाँ। सर मुझे लगा वो जो जार में जितना वाटर है उसका जो आइस का दोनों का मास इक्वल है।
यार, वही वही नींद में यही है बैठे हुए हैं, जार जितना है कर रहे हैं। जितने केजी का आइस है उतने ही केजी का वाटर फॉर्म होगा, उतने ही केजी का वाटर फॉर्म होगा। तो अब मेल्ट करने के बाद का वॉल्यूम हमें फाइंड करना है, तो ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर सोच के देना है, सोच के आंसर देना है, नहीं दे पा रहे हो मत बोलना है, चुप रहना। <clears throat> कुछ लॉजिक से कि सपोज कि दो लिक्विड्स हैं, ये दो लिक्विड्स हैं और इसमें एक सिलेंडर है, वो SUBMERGED है। सिलेंडर यहाँ पे है और ये सिलेंडर SUBMERGED है। दो इमिसिबल लिक्विड हैं, दो इमिसिबल लिक्विड हैं। इसकी डेंसिटी कुछ है, इसकी डेंसिटी मान लेता हूँ मैं रो वन है, इसकी डेंसिटी रो टू है। ये लेंथ जो है यहाँ से, यहाँ से ये लेंथ एल वन है, यहाँ से ये लेंथ एल टू है और यहाँ से ये लेंथ एल थ्री है। एल वन है, एल टू है, एल थ्री है, ये लेंथ है। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है A, cross section area A है। और डेंसिटी जो है इसकी मान लेते हैं कि सिग्मा है, इसकी डेंसिटी सिग्मा है। अब मुझे ये बताना है कि find the force applied by liquid one, direction, सिर्फ direction. Force applied by liquid one, force applied by liquid one, force applied by liquid two. चलो मैग्नीट्यूड भी कैलकुलेट करो यार। Force applied by liquid two, net force applied by liquid, net force applied by liquid. इसका क्रॉस सेक्शन एरिया ए है, ठीक है। इसके लिए मैं एक फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूं, थोड़ा सोच के देखना कि उसमें कुछ गलती है, क्या गलती हो सकती है। गलती ढूँढने में तो वैसे एक्सपर्ट हो। तो ये जो है वॉल्यूम है, इतना वॉल्यूम है। तो मैंने देखा कि बॉयंट फोर्स तो पढ़ ही लिया है। बॉयंट फोर्स में क्या होता है कि लिक्विड SUBMERGED जितना होता है तो liquid SUBMERGED into rho liquid into g होता है। तो ये वन में कुछ पोर्शन SUBMERGED है, वन में कुछ पोर्शन SUBMERGED है, टू में कुछ पोर्शन SUBMERGED है। तो वन में जो पोर्शन SUBMERGED है उसके वजह से कुछ बॉयंट फोर्स होगा। मैं यहाँ पे दिखा दूँगा कि this is buoyant force due to liquid one, one में SUBMERGED है और कुछ पोर्शन जो है टू में SUBMERGED है। तो यहाँ पे मैंने डिनोट कर दिया buoyant force two. Buoyant force one और टू का मैग्नीट्यूड क्या है? वॉल्यूम SUBMERGED। तो वॉल्यूम SUBMERGED जितना वॉल्यूम है, इतना वॉल्यूम क्या हो जाएगा? वॉल्यूम SUBMERGED कितना होगा? L two into A, L two into A into rho liquid into rho one into g. What is B two? B two is the force applied by this liquid. तो वो हो जाएगा L three, L three A into rho two into g.
और ये हो गया M G.
Sir B one L one नहीं होगा क्या? एल टू आपने जो लिखा है।
ये लो, नहीं वॉल्यूम SUBMERGED तो ये होगा ना एल टू इंटू ए। तो ये आ, सही है या सही नहीं है तो क्यों सही नहीं है, और सही है तो क्या है, सोच के बताओ जल्दी से।
हाँ सर, हाँ सर।
अपने दिमाग का इस्तेमाल करो जिसका यूज़ कई महीनों से बंद कर दिया है। कम यूज़ करने से गायब हो सकता है, गलत यूज़ करने से डिस्ट्रॉय हो सकता है। सही यूज़ करो और बताओ।
सर वो एल थ्री होगा कि L two plus L three होगा?
वॉल्यूम SUBMERGED में गलती है। वॉल्यूम SUBMERGED कितना वॉल्यूम है, एल थ्री इंटू ए ही है वॉल्यूम SUBMERGED।
सर मतलब उस पॉइंट पे अगर हम लोग कंसिडर करेंगे तो पूरा सिलेंडर कंसिडर करेंगे ना, तो उस टाइम पे L two plus L three हो जाएगा।
तो पॉइंट तो यही है, volume SUBMERGED in the liquid, liquid के अंदर कितना वॉल्यूम SUBMERGED है, पूरा लिक्विड के अंदर टोटल वॉल्यूम थोड़ी SUBMERGED है। लिक्विड टू के अंदर तो कुछ वॉल्यूम ही है, सारा वॉल्यूम तो है नहीं।
हाँ सर, तो फिर सर उसमें लिक्विड वन।
मैं कैलकुलेट करता हूँ, मैं कैलकुलेट करता हूँ कि इस साइड से जो फोर्सेज हैं वो तो कैंसिल आउट हो जाएँगे, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे सेम प्रेशर, यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से भी ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। मुझे फाइंड करना है यहाँ टॉप से फोर्स और यहाँ बॉटम से फोर्स। तो ऑब्वियसली तुम्हें ये समझ में आना होगा, अगर सोच पा रहे होगे, सच में मन से अगर सीखने के पर्सपेक्टिव से सोच रहे होगे, तो तुम्हें ये समझ में आ रहा होगा कि हाँ ठीक है, एफ टू तो ज्यादा होगा ही होगा, क्योंकि लिक्विड में हम बिलो जाएँगे, प्रेशर इंक्रीज करेगा, तो वहाँ पे हाई प्रेशर है, सेम एरिया है, तो एफ टू ऑब्वियसली ज्यादा होगा, तो नेट जो फोर्स होगा, net force applied by liquid, वो वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। बट मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि यार B one, B one act कर रहा है, बट अगर मैं देखूँ कि कोई पूछेगा कि what is the force applied by liquid one, तो वो लिक्विड वन तो फोर्स डाउनवर्ड ही अप्लाई कर रहा है, लिक्विड वन तो उसका फोर्स डाउनवर्ड ही अप्लाई कर रहा है। What is force applied by liquid two, वो तो अपवर्ड है। मैं एक बार कैलकुलेट करके फिर नेट फोर्स निकालता हूँ। तो अगर मैं एफ वन कैलकुलेट करता हूँ, एफ वन कैलकुलेट करते हैं यहाँ पे, तो एफ वन का जो मैग्नीट्यूड होगा, F one is equal to pressure into area. Pressure जो है वो हो जाएगा P naught plus L one rho g, L one, और ये डेंसिटी है रो वन इंटू जी, और एरिया है ए।
F2 calculate करते हैं। F2 is equal to इस पॉइंट का प्रेशर इनटू एरिया, यहाँ का प्रेशर हो जाएगा P naught plus L one, L one rho one into G plus L two, वो भी रो वन में है, L two rho two into G plus L three, L three rho two into G into area A. F two minus F one अगर हम करते हैं, F two minus F one अगर करेंगे तो मुझे नेट फोर्स मिलेगा। यही है net force. What is net force? Subtract करो तो यहाँ से देखोगे P naught L one G और P naught L two G ये कैंसिल आउट हो जाएगा। P naught L one rho one G into A और यहाँ से P naught L one rho one G into A cancel out हो जाएगा। मुझे यहाँ से ये मिल जाएगा A two, sorry, A L two rho two G plus A L three rho two G. What is this? A two into L two, sorry, A into L two, A into L two is the volume submerged in liquid 1. Area into L3, area into L3 is the volume submerged into liquid 2. तो ये हो जाएगा, this is equal to net force, net force is equal to this V1 rho 2 into G, एक मिनट यहाँ पे रो 1 है,
तो वो रो वन होगा ना?
सर एल टू रो वन होगा।
हाँ हाँ रो 1 होगा भाई। V1 rho 1 into G plus V2 rho 2 into G, मतलब इसको अगर मैं ऐसे मानूं कि ये है नेट फोर्स, ये आ रहा है वही कि वॉल्यूम 1 जितना लिक्विड में है और जितना वॉल्यूम लिक्विड 2 में है, तो हम इसको बोल सकते हैं it is equal to B one plus B two. But ये फोर्स लिक्विड 1 नहीं अप्लाई कर रहा है, बी वन जो है वो लिक्विड 1 नहीं अप्लाई कर रहा, बी वन तो एक मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स है, बी वन लिक्विड 1 नहीं अप्लाई कर रहा है। लिक्विड 1 किधर फोर्स अप्लाई कर रहा है? डाउनवर्ड डायरेक्शन में। ऑल्दो की नेट फोर्स अपवर्ड है और बी वन उसमें आ रहा है, बट वो बी वन किसने अप्लाई किया है? वो फोर्स यहाँ पे लिक्विड 2 ने अप्लाई किया है, ठीक है, यहाँ पे लिक्विड 2 ने अप्लाई किया है। तो हम नेट फोर्स के कैलकुलेशन में ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे, अच्छा ऐसा हो क्यों रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है कि यहाँ पे बी वन जो है वो 1 का, ऐसे बी वन का जो बेसिक 1 का हमें फोर्स देखना है तो वो प्रेशर इनटू एरिया हम देखेंगे। तो सर फिर बी वन आ क्यों रहा है इस फॉर्मूले में? बी वन आ रहा है कि मान लो किसी लिक्विड के ऊपर दूसरा लिक्विड अगर हम रखेंगे, सपोज कि यहाँ पे 1 नहीं होता, इसके ऊपर 1 नहीं होता, तो यहाँ पे 1 के वजह से उतना प्रेशर नहीं होता नीचे। अगर ऊपर हम कोई लिक्विड रख देंगे तो भाई उसका वेट आएगा, उसके वजह से प्रेशर हर पॉइंट पे चेंज कर जाएगा। तो ऊपर 1 के होने की वजह से इस पॉइंट का प्रेशर बढ़ गया, जिसके वजह से फोर्स इंक्रीज हो गया।
तो वो फोर्स आ रहा है कितना? वो फोर्स आ रहा है ये। तो अगर हम नेट फोर्स देखें तो नेट फोर्स के लिए हम ये चीज लिख सकते हैं कि one buoyant force by liquid one and buoyant force by liquid two. But अगर स्पेसिफिकली हमसे कोई ये पूछता है कि what is the force, direct force applied by liquid one, तो force applied by liquid one is this much and downward. What is force applied by liquid two? Liquid two का जो है this much into upward direction में। What is net force? Net force है ये, और नेट फोर्स का जो इक्वेशन आ रहा है वो हो जाएगा B one plus B two. B one is the buoyant force due to liquid one and B two is the buoyant force due to liquid two, ऐसा हम बोल सकते हैं। बट ये समझना है कि ये जो बी वन है वो लिक्विड वन नहीं अप्लाई कर रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में, वो टू के वजह से आ रहा है। समझे कुछ? ना सर, कहाँ ना, क्या है सब बता दिए, बोलो, सोचो थोड़ा।
सर एफ टू में <clears throat> जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो आपने टोटल प्रेशर में लेके फिर आपने उसको अपवर्ड दिखाया है, तो वो पीओ भी अपवर्ड ही होगा लिक्विड टू में?
लिक्विड टू में F two upward, F two जो है वो
हाँ सर, उसमें जो पीओ जो है प्रेशर वो भी अपवर्ड होगा।
अब प्रेशर का फोर्स और क्या किधर होगा? Pressure into area upward direction में।